हेलो एवरीवन, आज है इलेवेंथ जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NHPC के बारे में। एक सौ दो रुपये का शेयर है और देखा जाए तो मॉर्निंग में गिरावट यहाँ पर ज़रूर आई थी, लेकिन अब धीरे धीरे रिकवरी की तरफ भी जाता हुआ नज़र आ रहा है। ये बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर आज अगर आप देखोगे तो मॉर्निंग का जो वक्त है उसमें जो सरकारी कंपनियां हैं उसमें एटलीस्ट गिरावट नहीं आई है, चाहे वो I R F C देखो, एस जे वी एन देखो, रेल विकास निगम देखो, इरकॉन देखो या फिर NHPC भी देख लो, गिरावट एटलीस्ट नहीं है। पिछले एक महीने का ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तेज़ी आई ज़रूर थी, एक सौ तेरह रुपये के लेवल पर गया था ये, लेकिन इलेक्शन के रिजल्ट्स वाले दिन एक झटके में ये गिरकर नाइन्टी सेवन रुपीज़ पर आ गया था और तकरीबन दस साढ़े दस परसेंट से भी ज़्यादा की यहाँ पर गिरावट थी, दस से पंद्रह परसेंट की गिरावट कह लो कि देखने को मिली थी यहाँ पर। अब धीरे धीरे रिकवरी भी आ रही है, कहीं ना कहीं सौ रुपये का लेवल इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि इस लेवल पर इसका रुकना ज़रूरी है। अगर रुक जाता है तो अच्छी बात है, नहीं रुकता है तो यहाँ पर और फर्दर डाउन साइड आपको देखने को मिलेगी और उसके बाद जो सपोर्ट यहाँ पर नज़र आता है वो तकरीबन नब्बे रुपये के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आता है। NHPC देखो पावर सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है ये, और जैसे कि मैं हर बार कहता हूँ कि देखो पावर डिमांड जो है इंडिया में वो धीरे धीरे बढ़ रही है और आने वाले टाइम में और ज़्यादा बढ़ने वाली है। हम इलेक्ट्रिफिकेशन वाले एरा में जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आने वाले टाइम में एक नेसेसिटी बनने वाली है और ऐसे में जो कंपनी सबसे ज़्यादा बिजली प्रोड्यूस करेगी वो डेफिनेटली अच्छा खासा पैसा छापेगी, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो चाहे वो सरकारी कंपनी हो, चाहे वो अदानी हो, टाटा हो, चाहे वो सरकारी कंपनी में एस जे वी एन हो या फिर NHPC भी क्यों ना हो। जितना ज़्यादा प्रोडक्शन होगा उतना ज़्यादा कंजम्पशन भी आपको देखने को मिलने वाला है आने वाले टाइम में। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक साल में बेहतरीन तेज़ी है, लेकिन अगर आप मैक्सिमम ग्राफ भी देखोगे तो ऐसी तेज़ी आज से पहले कभी नहीं आई। और ये सिर्फ NHPC की बात नहीं है, जितनी भी पावर कंपनीज है सबके ग्राफ आपको ऐसे ही देखने को मिलेंगे, चाहे वो अदानी हो, चाहे वो टाटा हो, चाहे वो एस जे वी एन हो, सबके ग्राफ ऐसे ही देखने को मिल रहे हैं। पिछले दो सालों में जितनी तेज़ी आई है वो पिछले पंद्रह बीस सालों में नहीं आई है। तो शानदार रफ्तार देखने को मिली ज़रूर है और, और अभी भी आगे पोटेंशियल ज़रूर रहेगा कि और थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाएगा ये। अगर वॉल्यूम की बात करी जाए तो यहाँ पर अभी बाज़ार जस्ट खुला है और दो करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स ऑलरेडी ट्रेड हो चुके हैं। बड़ी मात्रा में ट्रेडिंग यहाँ पर चल ही रही है। इसका जो ऑल टाइम हाई था वो एक सौ अट्ठारह का था, जो अब इसने अभी बनाया था, अभी हाल फिलहाल में ही बना था ये। और इसका जो मार्केट कैप है वो एक लाख करोड़ क्रॉस हो चुका है। उम्मीद करते हैं कि इससे ऊपर ही रहे ये। और जहाँ तक नज़र करी जाए इस कंपनी को लेकर तो देखिए पावर सेक्टर डेफिनेटली मैं मानता हूँ कि फ्यूचर बेहतर होने वाला है, कई सारी कंपनीज़ यहाँ पर ज़रूर है और कुछ सरकारी भी है, कुछ प्राइवेट कंपनियाँ भी है, और कहीं ना कहीं प्राइवेट कंपनी में जो बड़े प्लेयर है, चाहे वो टाटा हो या फिर चाहे वो अदानी हो, कहीं ना कहीं वो अपनी कैपेसिटीज़ को बड़े पैमाने पर बढ़ा पाएंगे क्योंकि उनके पास पैसा है, ठीक है। और सरकारी कंपनियों में भी NHPC और SJVN से पोटेंशियल है कि ये भी अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने में कामयाब होंगे। अभी हाल फिलहाल में ही खबर आई थी कि तकरीबन तीन हज़ार करोड़ रुपए रेस करने का प्लान है इस कंपनी का। हालांकि सॉरी छः हज़ार दो सौ करोड़ रुपए, तीन हज़ार नहीं, छः हज़ार दो सौ करोड़ रुपए इनका रेस करने का प्लान है। और जो पैसा रेस करा जाएगा वो वो किसके थ्रू कराएगा, वो डेट के थ्रू करा जाएगा। ऑलरेडी इस कंपनी के ऊपर डेट कुछ ज़्यादा ही है, लेकिन और पैसा यहाँ पर डेट के थ्रू रेस करा जा रहा है आने वाले टाइम में। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो रिसेंटली फरवरी महीनों में प्रमोटर की तरफ से थोड़ी बहुत बिकवाली हमें देखने को मिली ज़रूर थी। और अगेन मैं कहूँगा कि ये जो प्रमोटर की तरफ से बिकवाली थी, मतलब गवर्नमेंट ने ही यहाँ पर शेयर्स बेचे थे, वो OFS के ज़रिए बेचे थे। तकरीबन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का प्राइस रखा गया था, साढ़े तीन परसेंट का स्टेक था ये। OFS के ज़रिए ये ये जो शेयर्स है वो बेचे गए थे। और डिविडेंड भी अगर आप देखोगे तो अगेन जो सरकारी कंपनी अच्छा पैसा कमाती है वो अच्छा डिविडेंड पे आउट ज़रूर करती है। इसने एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड अनाउंस करा है इस साल, जो कि अच्छी बात है। और आगे भी और डिविडेंड पे करेंगे, ये और डिविडेंड पे करने वाले हैं, ऐसा नहीं है। फरवरी में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर डिविडेंड अनाउंस हुआ था। इतना ही नहीं, मई में भी अगर आप देखोगे तो इन्होंने डिविडेंड अनाउंस करा है एक रुपये चालीस पैसे का। तो अच्छा डिविडेंड पे आउट है ये। आप इसको सौ रुपये के नज़र से देख रहे हो कि भैया तीन रुपये का डिविडेंड, लेकिन आप ये सोचो कि पिछले साल ये चालीस रुपये का शेयर था, तो चा, तो चालीस रुपये का शेयर अगर आपको तीन रुपये का भी डिविडेंड साल का पे करता है तो कम से कम वो आठ से नौ परसेंट का आपको डिविडेंड मिल गया यहाँ पर, जो कि बैंक भी नहीं देती है, बैंक भी इतना इंटरेस्ट नहीं देती है, एफडी में भी मिलना मुश्किल होता है कई बार। तो ये चीज़ें हैं कि सरकारी कंपनी, अच्छी सरकारी कंपनी अगर आप सस्ते प्राइस पे उठाते हो तो कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में एक बेनिफिट होता है कि डिविडेंड से अच्छी खासी इनकम तो होती ही है, और शेयर अगर अच्छा काम कर जाता है तो शेयर प्राइस में भी अच्छी खासी तेज़ी हमें देखने को मिल जाती है। NHPC अगर आप देखोगे वैल्यूएशन के हिसाब से तो इसका जो पी रेशियो वो अट्ठाईस का है, थोड़ा सा महंगा आप कह सकते हो इसको। सेक्टर पी तेईस का है, तो थोड़े बहुत करेक्शन यहाँ पर एक्सपेक्टेड रहेंगे। और सौ रुपये का लेवल मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर वो लेवल नहीं टिक पाता है तो कहीं ना कहीं नब्बे रुपये का एक स्ट्रॉन्ग लेवल मुझे नजर आता है, वहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली आपको बनती हुई नजर आएगी। पचास परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फाइनेंशियल्स अगर आप देखोगे इसके तो लास्ट क्वार्टर के नंबर कुछ अच्छे नहीं थे, ठीक है। इनका जो रेवेन्यू था वो मुश्किल से दो हज़ार पाँच सौ करोड़ का था और जो प्रॉफिट था वो पाँच और वो जो प्रॉफिट था वो तकरीबन साढ़े पाँच सौ करोड़ का था, जो कि इससे पहले के क्वार्टरों के मुकाबले कम है। इवन पिछले साल छः सौ पचास करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, तो उसके मुकाबले कम है ये। तो नंबर्स देखा जाए तो उतने अच्छे नहीं आए हैं और यही वजह है कि नतीजे के बाद कुछ खास अच्छा रिएक्शन हमें यहाँ पर देखने को मिला नहीं। लेकिन जनरली इस कंपनी के जो नंबर्स हैं वो जून में और सितंबर में बहुत अच्छे आते हैं। अगर आप जून दो हज़ार तेईस की बात करोगे तो एक हज़ार छत्तीस करोड़ का प्रॉफिट था और तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था और सितंबर में 3200 करोड़ का रेवेन्यू था और 1500 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट था। और ये सिर्फ 2023 की ही बात नहीं है, अगर आप 2022 में भी, में भी चले जाओगे तो बिल्कुल ऐसा ही था। जून 2022 में 3040 करोड़ का इनका रेवेन्यू था और 1040 करोड़ का प्रॉफिट था। सितंबर में भी 1500 करोड़ का प्रॉफिट था, बाद में दिसंबर में फिर घट गया, मार्च में फिर थोड़ा सा कम हुआ। इतना ही नहीं, जून 2000 अगर 2021 में भी देखोगे तो यही चीज़ पैटर्न आपको देखने को मिलेगी। तो अभी जो नेक्स्ट दो क्वार्टर के नंबर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होने वाले हैं कि वो कैसे रिपोर्ट होते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि अच्छे नंबर्स आए यहाँ पर। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग की बात करें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग अब बन रही है वो 67.40% के प्रमोटर यहाँ पर गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट की होल्डिंग हालांकि दिसंबर में ज़्यादा थी, तकरीबन 70.95% की थी, लेकिन OFS के ज़रिए अपनी होल्डिंग को बेचा है। सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का OFS का जो प्राइस था। लेकिन अभी भी इंस्टीट्यूशन अच्छी खासी क्वांटिटी में है, 6.02% म्यूचुअल फंड, 5.29% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन और FI 6.80% का स्टेक लेकर यहाँ पर बैठे हैं। और रिटेल और अदर की मिलाकर 14.49% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 9.88% पर है। अभी नेक्स्ट क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न और इंपॉर्टेंट होगी कि भैया इलेक्शंस के दौरान क्या हुआ है, तो वो देखना इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि कौन खरीद रहा था कौन बेच रहा था। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ NHPC को लेकर तो अगेन मैं कहूँ कि कंपनी ख़राब नहीं है, अच्छी कंपनी है। मैं पहले भी बोल रहा था कि एटलीस्ट गर्मियों के दौरान में ये कंपनियों में अब बिकवाली नहीं करनी चाहिए। अब धीरे धीरे गर्मियाँ खत्म हो रही है, बारिश का मौसम शुरू हो रहा है, तो कहीं ना कहीं प्रॉफिट टेकिंग आपको यहाँ पर ज़रूर देखने को मिलने वाली है आने वाले टाइम में। लेकिन फिर भी मैं इतना ही कहूँगा कि अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का है तो पैनिक में आकर बेचने की ज़रूरत नहीं है, वापस से तेज़ी आएगी। अगर जितना गिरेगा उतना ज़्यादा उछलेगा ये, और कुछ टाइम अगर कंसोलिडेट भी करता है तो भी आप बाद में आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगी। अभी मैं इतना ही कहूँगा कि नब्बे रुपये के लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए। अगर वहाँ पर जाता है तो बाइंग के मौके जो है वो आपको ढूंढने चाहिए, वो लेवल मुझे पसंद आता है, ये मेरा मानना है। इसके अलावा एक और कंपनी है SJVN, एक सौ तैंतीस रुपये का शेयर है ये, और इसका भी चार्ट पैटर्न पिछले कुछ टाइम से आपको NHPC जैसा ही देखने को मिला, लेकिन इसने कुछ ज़्यादा ही रिटर्न बनाकर दे दिए हैं और लंबे समय से कंसोलिडेट भी कर रहा है। अगर मैं चूज़ करना चाहूँ SJVN और NHPC में थे तो मेरी पहली प्रेफरेंस NHPC होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं SJVN के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में इसका नाम लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NHPC के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.